आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन के फोड़ो खीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरट विडियो सिलीशन पाओ। अभी डाउटनेट करें। एलो एलियों, हमको प्रशन दिया कि पांच आम और चार नारंगी का मुल्य का उतना ही मुल्य जितना कि तीन आम और साथ नारंगी का मुल्य है। एक आम तता एक नारंगी की मुल्य का अनुपात क्या है। तो मान लेते हैं कि एक आम और एक नारंगी, कमुली, क्रमशह, ए और एन है, देखो, आम का हमने मान लिया, एक आम का ए और एक नारंगी का एन है, तुमको प्रश्ण में क्या दे रखा है, कि पांच आम और चार नारंगी का, अगर एक आम का ए है, तो पांच आम का कितना हो जाएका पांच है, और चार नारंगी का बोला हैं, दोनों का साथ में, तो यह चार नारंगी का मुल्ली कितना दीर गाए जितना की 3 आम का और 7 नारंगी का बाद इसको हल कर ले नहीं है अब यहां से यह वाली संक्या को एक तरफ करेंगे मतलब आम आम का मुल्ली आरप और आरंगी का तो यह पांच एधर है तीन अगा पक्षंतरों के इधर आएगा तो यह रिंड की हो जाएगी इसी तरीका से 7N इधर है 4N का पक्षंतरों को जाएगा तो यह रिंड का हो जाएगा 5N में से 3N गया तो 2N बज गया 7N में से 4N गया तो 3N बज गया तो यहां से क्या हो जाएगा A तो इधर ही रहेगा हम इसको कैसे लिख सकते हैं A तो यही रहेगा और N को इसके बटे में जाएगी बराबर 3 तो यही रहेगा और 2 इसके बटे में चल जाएगा तो यह A बटे N क्या है 1 आम और 1 नारंगी का अनुपात है तो यह कितना है गया तो इसको क्यसे लिख सकते हैं ए अनुपात एन बराबर तीन अनुपात दो तुमारा कौन सा उत्तास ही हो जाएगा option number 2 Thank you